ओम वंदे गौ मातरम मित्रों, स्वास्थ्य रक्षा से प्रभाव सबका स्वागत करती है। मित्रों, एक विषय ऐसा है कि जो आजकल हम अपने आसपास देखने लग गए हैं, जो हमें मिलने लग गया है और इस तरह मिलने लग गया है कि बच्चे परेशान हो रहे हैं। विषय क्या है? जैसा कि आपने टाइटल पढ़ा है, सावधान, आपकी एक गलती आपके बच्चे को अनाथ बना सकती है। गलती क्या है? मित्रों, आजकल हम देखते हैं कुछ विषय ऐसे बन गए हैं कि आजकल एक दंपत्ति या आज की जो युवा पीढ़ी है वो अपने शारीरिक सुखों में अधिक डूबने लग गई है, यानी कि उनके लिए शारीरिक सुख किससे आगे कुछ मायने नहीं रखता और बच्चा तो बाय चांस हो जाता है, बाय चॉइस नहीं, बाय चांस हो जाता है। अब बच्चा हो गया तो संभालना तो पड़ेगा, उसको देखना भी पड़ेगा, उसको रखना भी पड़ेगा, लेकिन कौन रखेगा इसको? जी हाँ मित्रों, कौन संभालेगा इसको? क्योंकि हम जो देख रहे हैं हमारे समाज में जो हो रहा है, आज कभी विवाह के बाद या बच्चा होने के बाद या तो पत्नी गलत हो जाती है या पति गलत हो जाता है, दोनों में से कोई भी गलत होता है तो बच्चे को परवरिश ठीक से पूरी नहीं मिल सकती। क्योंकि एक जो गृहस्थी है, जो बच्चा है, वो एक माँ <clears throat> या एक पिता की जिम्मेदारी नहीं होता, वो दोनों की साझा जिम्मेदारी होता है। लेकिन हम देख रहे हैं कि जिस तरह हमारा समाज विकृत होता जा रहा है, उसमें विकृतियां बढ़ती जा रही हैं। विवाह के बाद पति या पत्नी एक बच्चे के लिए समर्पित हो जाता है और दूसरा कहीं बाहर किसी और को ढूंढ लेता है। ऐसी स्थिति में होगा क्या, जरा कल्पना करिए। एक पति या पत्नी किसी दोनों में से भी एक यदि चला जाता है, पत्नी बच्चों को संभालती है और पति बाहर संभालता है, माना कि शुरुआत में यही होता है, तो यदि पत्नी चली गई है तो बच्चे को कौन संभालेगा? क्योंकि माँ नहीं है। माँ के अभाव में एक पिता अकेला बच्चे को नहीं संभाल सकता। अब यदि पुरुष वो काम कर गया है तो कौन कमाएगा? तो अकेली माँ उस बच्चे को सब चीज़ें नहीं दे सकती, वहाँ वो दोनों स्थिति में अनाथ हो जाता है। उसके प्रति जो जिम्मेदारियां, जो जवाबदेही है आपकी, आप उससे भाग जाते हैं और ऐसी स्थिति में परेशान मात्र और मात्र आपके बच्चे को होना है। इसलिए मेरा आपसे करबद्ध अनुरोध है, यदि आप पति पत्नी के रूप में आगे बढ़ने को तैयार नहीं हैं तो या तो अपने बच्चे को अनाथालय में दे दीजिए, या उसका गला घोंट दीजिए, या बच्चे को जन्म ही मत दीजिए। और उससे पहले एक सावधानी और बरतें कि बच्चे आपके गर्भ में ना आए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो हमारे यहाँ अनाथों की संख्या बढ़ेगी, या तो आने वाली पीढ़ी बहुत अधिक परेशान होगी। मित्रों, वासना एक सीमा तक होती है, पर उसके बाद जब आयु ढलती है या शरीर कमज़ोर पड़ता है तो वासना छू हो जाती है। तब संबंध ही हमारे लिए सहयोगी बनते हैं, सहायक बनते हैं। और यदि आप इन संबंधों की अहमियत नहीं समझते हैं तो आप कभी भी सुखी नहीं रह पाएँगे। आपको वर्तमान में लगेगा कि मुझे जो चाहिए मुझे मिल रहा है, मुझे और क्या करना है, लेकिन आपका भविष्य कहीं से भी सुरक्षित नहीं हो सकता, क्योंकि आपने एक बच्चे को सुरक्षित भविष्य नहीं दिया है। तो आपने एक बच्चे को मतलब अपने बच्चे को सुरक्षित भविष्य नहीं दिया तो आपको सुरक्षित भविष्य कैसे मिलेगा? इसलिए मेरा आपसे करबद्ध अनुरोध है कि मेरे भारतवर्ष को यदि अनाथों से, यदि भारतवर्ष को यदि अच्छी पीढ़ी देनी है, अनाथों से बचाना अच्छी पीढ़ी देनी है, तो एक दूसरे के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझिए और खासकर अपने बच्चे के प्रति अपनी जवाबदेही को समझिए। यदि आप ये समझते हैं तो ही एक स्वस्थ परिवार के बाद, एक स्वस्थ समाज के बाद एक स्वस्थ राष्ट्र बनेगा। अन्यथा यदि आपका परिवार टूटा तो सब कुछ टूटता चला जाएगा, बिखरता चला जाएगा। और हम देख रहे हैं जिस तरीके से हमारे यहाँ हो रहा है कि अंधानुकरण, जो विदेशों का अंधानुकरण हम कर रहे हैं, उसमें बहुत कुछ अपना बर्बाद कर रहे हैं। मित्रों, हमें समझना होगा, यदि हम नहीं समझे तो बहुत कुछ समाप्त हो जाएगा। संभालिए अपने आप को, थोड़ा सा मूल्यों को समझिए। जीवन मूल्यों के बिना जीवन जीवन नहीं होता। यदि आपके लिए वासना ही सब कुछ है तो बाजार में संबंध बना लीजिए, किसी एक व्यक्ति के साथ संबंध मत बनाइए ताकि भावनाएं ना जुड़ें और बच्चे तक आप ना पहुँचे। विचार करिएगा मेरी बात पर। माता-पिता बनने से पहले ये अनिवार्य है आपके लिए, और यदि आप नहीं कर सकते तो आपको माता-पिता बनने का अधिकार नहीं है। धन्यवाद। वंदे मातरम।